प्यार इश्क का एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है, जहां एक लड़के से दो लड़कियों का प्यार करना लड़के को भारी पड़ गया। जब दोनों प्रेमिकाएं शादी करने की जिद पर अड़ गई तो युवक की उलझन और भी बढ़ गई। यहां तक कि दोनों युवतियों ने एक साथ फैसला तक कर लिया। जी हाँ, वहीं युवक उलझन में है कि आखिर उस वो किसे अपनाए और किसे ठुकराए, इसका फैसला नहीं ले पा रहा था युवक। इसी बीच शिकवे शिकायतों का दौर चला और फिर तीनों ने जान देने का फैसला कर लिया। जहां शुक्रवार की दोपहर गंगा में डूबने के लिए सुल्तानगंज गंगा घाट पर पहुंच गए ये तीनों, और तीनों की गतिविधि देख घाट पर मौजूद लोगों को शक हुआ तो लोगों ने उन्हें पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। जानकारी के अनुसार पूछताछ में एक युवती ने पुलिस को बताया है कि युवक से वह कई सालों से प्यार कर रही है, लेकिन इसी बीच इसका दूसरी लड़की से भी चक्कर चल रहा था। इस बारे में जब मुझे पता चला तो मैंने इसे शादी करने की बात कही। वह शादी करने से उसे लेकर सुल्तानगंज आया और वहीं दूसरी तरफ दूसरी लड़की को भी इसकी जानकारी मिली तो वो भी सुल्तानगंज पहुंच गई। उसे देख प्रेमी इधर उधर झांकने लगा। इस दौरान दोनों प्रेमिकाएं आपस में भिड़ गई और फिर प्रेमी पर दोनों अपना अपना दावा करने लगी। दोनों युवतियों ने बताया कि दोनों ने एक साथ युवक से शादी करने का फैसला कर लिया, लेकिन प्रेमी इसके लिए तैयार नहीं हुआ। वह किसी एक से शादी करना चाहता था और फिर दोनों युवतियों ने युवक से कहा, या तो हम दोनों से शादी करो या फिर तीनों एक साथ गंगा में डूबकर जान दे देते हैं। नानुकुर करने के बाद युवक भी दोनों प्रेमिकाओं के फैसले पर तैयार हो गया, क्योंकि उसके सामने कोई और भी रास्ता नहीं बचा था, क्योंकि उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो किसका साथ दे, वो एक प्रेमिका के साथ रहे या फिर दूसरे को ठुकराए। ये असमंजस के बाद जब तीनों गंगा में कूदने लगे तो वहां पर काफी भीड़ जुट गई और तीनों को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया गया। तीनों ने बताया कि वे तारापुर के रहने वाले हैं और जहां पुलिस की सूचना पर उनके घर वाले आए तो तीनों को उनके परिजनों को सौंप दिया गया।